बिहार के चर्चित तेजाब कांड में शाहबुद्दीन की उम्रकैद की सजा को बरकरार रखा गया है पटना हाई कोट ने शाहबुद्दीन की याचिका को खारिच करते हुए निचली अदालत के फैसले को सही माना है इस मामले में सीवान की स्पेशल कोट ने शाहबुद्दीन को उम्रकैद की सजा दी थी आपको बता दें कि हाई कोट ने 30 जून 2017 को ही शाहबुद्दीन की सजा पर फैसला सुरक्षित कर लिया था मामले में मृत्कों के पिता चंदा बाबु ने शाबुद्दीन को फांसी देने की मांग की है बता दें कि 16 अगस्त 2004 को सीवान के चंदा बाबु के दो बेटे सतीश और गिरीश को तेजाब से नहला कर मार डाला गया था दोनों की लाशों के टुकडे टुकडे कर दिये गए थे ये सब रंगदारी ना देने पर हुआ था जिसका आरो बिहार के बाहु बलीनेता शाबुद्दीन पर लगा था न्यूज इंडिया के लिए स्पेशल डेस्ट की रिपोर्ट आप हमारे चैनल को यूच्यूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं न्यूज इंडिया निम्स पर इसके लावा आप टुटर पर भी हमें न्यूज इंडिया 17 पर फॉलो कर सकते हैं फेस्बुक पर आप न्यूजलिया.निम्स यूनाई पर हमें लाइक कर सकते हैं